हेलो एवरीवन, हम जो है क्लास इलेवेंथ की जो है चैप्टर नंबर ट्वेल्व को स्टडी कर रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है दैट इज़ nitrogen cycle. अब देखो नाइट्रोजन का क्या रोल होता है। आपको पता है कि नाइट्रोजन जो होती है इस पूरे अर्थ में जो है 78% जो होती है वो नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है। 21% क्या होती है, ऑक्सीजन होती है, और 0.03% क्या होती है आपकी जो कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है प्रेजेंट होती है, और 0.9% जो होती है आपकी आर्गन होती है, और कुछ अदर गैसेज भी प्रेजेंट होती है। लेकिन अब देखो apart from carbon, hydrogen and oxygen जो होता है आपका जो मतलब नाइट्रोजन जो होती है that is the most prevalent element जो होता है हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म है। ठीक है, इनको हम मैक्रो न्यूट्रिएंट में स्टडी कर चुके हैं कि आपके कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन जो होता है वो मोस्ट प्रेवलेंट जो है मतलब एलिमेंट होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म में। और नाइट्रोजन जो होता है वो किसका कॉन्स्टिट्यूट होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म में? नाइट्रोजन जो होती है कंबाइन करके अमाइनो एसिड बनाती है, प्रोटीन बनाती है, हार्मोन बनाती है, क्लोरोफिल में भी नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है, और मैनी अदर विटामिन्स में भी नाइट्रोजन जो होता है मतलब प्रेजेंट होता है। प्लांट क्या करते हैं, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ compete करते हैं for the limited nitrogen that जो है मतलब is available in the soil. देखो आपकी 78% ऑफ नाइट्रोजन जो है केवल एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है, सॉइल में तो बहुत ही कम है। सॉइल में नाइट्रोजन जो होती है बहुत ही कम है। तो जो प्लांट होते हैं वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ क्या करते हैं, कम्पीट करते हैं। प्लांट जो होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ कम्पीट करते हैं फॉर दैट लिमिटेड नाइट्रोजन जो होता है that available in the soil. इसलिए क्या होता है, नाइट्रोजन जो है is the limiting nutrient for both natural and agricultural ecosystem. Nitrogen क्या होता है कि लिमिटेड जो मतलब जो आपका एलिमेंट है for natural and agricultural ecosystem. तो नाइट्रोजन जो होता है that exist in the two nitrogen atom जो होते हैं that are join to each other by ये ट्रिपल बॉन्ड के तरह जो होते हैं वो दैट इज ज्वाइन किए जाते हैं। देखो आप देख सकते हैं कि एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन है वो क्या होता है कि वो आपके जो है ट्रिपल बॉन्ड की फॉर्म में क्या होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, ये ट्रिपल बॉन्ड की फॉर्म में क्या होता है, नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। तो नाइट्रोजन क्या करता है, exist as two nitrogen atom that join by very strong triple covalent bond. और process of conversion of process of conversion of nitrogen into ammonia is called as, उसको हम nitrogen fixation बोलते हैं। उसी को हम क्या बोलते हैं, nitrogen fixation बोलते हैं। यानी कि process of conversion of nitrogen into ammonia is called as, उसी को हम क्या बोलते हैं आपको जो है बायोलॉजिकल सॉरी उसको हम nitrogen fixation हम बोलते हैं। लेकिन ये nitrogen fixation जो होती है डिफरेंट प्रोसेसेस के थ्रू हो रही है, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू हो रही है तो उसको हम बायोलॉजिकल nitrogen fixation बोल रहे हैं। अगर ये इंडस्ट्रियल मशीनरी के थ्रू हो रही है then it is called as the industrial nitrogen fixation हो रही है। अगर ये इलेक्ट्रिकल वॉल्केनिक इरप्शंस या आपके जो मतलब लाइटनिंग के थ्रू हो रही है then it is called as the electrical nitrogen fixation. तो ये आपकी nitrogen fixation जो होती है डिफरेंट डिफरेंट वे में होती है। आप देख सकते हैं डायग्राम में यहाँ पे जो है अगर वो लिविंग ऑर्गेनिज्म के थ्रू हो रहा है तो then it is called as the biological nitrogen fixation. और नेचर में क्या होता है, लाइटनिंग एंड यूवी रेज होते हैं, ये इनफ एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है हमारा नाइट्रोजन जो होती है वो ऑक्साइड में चेंज हो जाती है, that is nitrogen monoxide, nitrogen dioxide, nitrous oxide में जो होता है, and this is called as the electrical nitrogen fixation बोलते हैं। इंडस्ट्रियल कंबशन आपका जो है मतलब फॉरेस्ट फायर जो होता है और ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट के करता है, या पावर जनरेटिंग स्टेशन जो होते हैं, ये भी क्या होते हैं, ये भी सोर्स होते हैं किसके, नाइट्रोजन को किसमें चेंज करने के लिए, नाइट्रोजन ऑक्साइड में चेंज करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मतलब पहले तो आपका बायोलॉजिकल और इंडस्ट्री के थ्रू क्या हुआ, आपकी नाइट्रोजन को हमने किसमें चेंज कर दिया गया, अमोनिया में चेंज कर दिया गया। अब अमोनिया को जो है मतलब it is going to change into nitrite, ठीक है, उसका हमने क्या किया, अमोनिया को ऑक्सीडाइज कर दिया किसमें, नाइट्राइट में, और आपका नाइट्राइट को जो है दोबारा फर्दर ऑक्सीडाइज कर दिया किसमें हमने, दैट इज़ नाइट्रेट में। और इस नाइट्रेट को क्या किया फिर आप देख सकते हैं, इस नाइट्रेट को क्या किया, प्लांट ने क्या किया, ऑब्टेन किया। जब ये नाइट्रेट क्या किया सॉइल में प्रेजेंट हो गए तो आपके प्लांट ने क्या किया, इसको ऑब्टेन किया। और प्लांट ने जब ऑब्टेन किया, प्लांट के ऊपर कौन ईट करते हैं, हमारे एनिमल ईट करते हैं। प्लांट के ऊपर कौन ईट करते हैं, हमारे एनिमल ईट करते हैं। और जब एनिमल और प्लांट की डेथ हुई तो ऑब्वियसली जो आपकी, जो आपका प्लांट और एनिमल वेस्ट होता है वो क्या करेगा, डिकम्पोज होंगे, और डिकम्पोज होकर क्या होंगे, हमारे जितने भी नाइट्रोजन थी उनके अंदर वो किसमें चेंज होगी, अमोनिया के अंदर होगी। और this process is called as the ammonification. Ammonification और कुछ ऐसे सॉइल की जो आपकी नाइट्रोजन होती है उसको जो मतलब that soil में जो नाइट्रेट होता है वो डी nitrification के थ्रू जो होते हैं दोबारा जो है नाइट्रोजन में चेंज हो जाती हैं, ये भी आपने याद रखना है। तो this is all about your this is all about your nitrogen cycle. तो बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले क्या है, आपकी एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो होती है कितनी होती है, 78% होती है। बायोलॉजिकल वे में, इंडस्ट्रियल वे में, इलेक्ट्रिकल वे में जो होती है आपकी नाइट्रोजन जो होती है वो अमोनिया या नाइट्रेट या नाइट्रेट में चेंज हो रही है। तो अमोनिया में चेंज हुई, that is called as the nitrific nitrogen fixation बोलते हैं। जब अमोनिया को हमने ऑक्सीडाइज किया, जब अमोनिया को पहले ऑक्सीडाइज किसमें करेंगे, नाइट्राइट में करेंगे। किसमें करेंगे, नाइट्राइट में हम करेंगे अमोनिया को ऑक्सीडाइज। तो यहाँ पे दो बैक्टीरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, दैट इज नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोकोकस, नाइट्रोसोकोकस। याद रखना आपका जो है मतलब यहाँ पे नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोसोकोकस जो होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करते हैं, ठीक है। आपके जो नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोसोकोकस जो होते हैं इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। ये आपका जब अमोनिया जो होता है नाइट्रेट में चेंज होता है। <clears throat> उसके बाद नाइट्रेट को नाइट्रेट में चेंज किया जाता है। इसमें एक बैक्टीरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, दैट इज नाइट्रोबैक्टर।
That this step is called nitrification. और इस नाइट्रेट को क्या करेंगे आपके जो मतलब प्लांट क्या करेंगे, ऑब्टेन करेंगे, प्लांट ऑब्टेन करेंगे, फिर प्लांट के ऊपर हमारे एनिमल ईट करते हैं। जब दोनों की डेथ हो जाएंगी तो by the process of decomposition जो होते हैं, ये जो डिकेइंग बायोमास जो होता है वो अमोनिया में चेंज होता है, और जो कुछ नाइट्रोजन जो होती है वो किसमें चेंज होती है, वो नाइट्रेट जो होता है डी डी nitrification के थ्रू जो होती है वो आपकी जो मतलब नाइट्रोजन में भी चेंज होती है। तो यही आपका बताया हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या है कि process of conversion of nitrogen to ammonia, इसको हम क्या बोलते हैं, nitrogen fixation बोलते हैं। और इन नेचर जो होता है लाइटनिंग एंड यूवी रेडिएशन जो होती हैं ये इनफ एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, जिसकी वजह से होते हैं हमारी नाइट्रोजन जो होती है वो nitrogen monoxide, nitrogen dioxide, nitrogen nitrous oxide में चेंज होती है। और इंडस्ट्रियल कंबशन है, फॉरेस्ट फायर है, ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट होता है, या पावर जनरेटिंग स्टेशन जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो भी नाइट्रोजन को क्या करते हैं, ऑक्साइड में चेंज करते हैं। डिकम्पोजिशन, अगर जैसे मान लो कि आपके प्लांट ने क्या किया, ऑब्टेन किया, प्लांट और एनिमल ने क्या किया, नाइट्रोजन को ऑब्टेन किया, और जब उनकी डिकम्पोजिशन होती है तो आपके डेड प्लांट और एनिमल जो होते हैं वो उस नाइट्रोजन को अमोनिया में चेंज करते हैं, और that is called as the ammonification. और कुछ ऐसा अमोनिया जो होता है वो क्या हो जाएगा, वो आपका जो वोलेटाइज होता है वो वेपर फॉर्म में चेंज होता है और दोबारा वो एटमॉस्फेयर में जो है मतलब जो है एंटर कर जाएगा। लेकिन मोस्ट जो है इसमें किस में चेंज किया जाएगा, ये नाइट्रेट में चेंज किया जाता है भाई bacteria in the following step. देखो सबसे पहले जो अमोनिया है उसको पहले ऑक्सीडाइज किया किसमें, नाइट्राइट में। अमोनिया को पहले किसमें ऑक्सीडाइज किया, नाइट्राइट में, by bacteria Nitrosomonas and Nitrosococcus, ठीक है, नाइट्रोकोकस एंड नाइट्रोसोमोनास जो होता है वो दो बैक्टीरिया इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और उसके बाद फर्दर नाइट्रेट जो है, नाइट्रेट जो होता है उसको दोबारा ऑक्सीडाइज कर दिया गया नाइट्रेट में with the help of bacterium Nitrobacter, और this step is called as the nitrification. इसी को हम क्या बोलते हैं, nitrification बोलते हैं। और this nitrifying bacteria जो होते हैं इनको क्या बोलते हैं, कीमो ऑटोट्रॉप बोलते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं, कीमो ऑटोट्रॉप बोलते हैं। उसके बाद नाइट्रेट जो होता है जो बना उसको प्लांट ने एब्जॉर्ब कर दिया और उसको फिर ट्रांसपोर्ट कर दिया लीव्स में, और उस लीव्स में क्या किया, ये नाइट्रेट जो होगा उसको रिड्यूस कर दिया गया अमोनिया में, और फिर अमोनिया को चेंज कर दिया गया अमाइनो एसिड में। अमोनिया को फिर किस में चेंज कर दिया गया, अमाइनो एसिड में, और amino acid obviously they are going to form the protein जो कि प्लांट के लिए अवेलेबल होती है। तो nitrate present in the soil is also reduce to nitrogen. आपका जो सॉइल में नाइट्रेट प्रेजेंट है उसको दोबारा जो है नाइट्रोजन में भी चेंज किया जाता है, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डी nitrification बोलते हैं। और इसमें दो बैक्टीरिया इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, that is Pseudomonas and Thiobacillus जो होते हैं, they are going to play very very important role in जो आपका डी nitrification. तो this is all about your, this is all about your nitrogen cycle. इसमें सिंपल वही है कि आपने एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को किस में चेंज करना है, अमोनिया को चेंज करना है। अमोनिया क्या करेगा, वो पहले ऑक्सीडाइज होगा किस में, नाइट्रेट में।
आपका नाइट्रोकोकस और नाइट्रोमोनास जो होता है इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। फिर नाइट्रो नाइट्रेट जो होता है उसको नाइट्रेट में चेंज करना है, that is Nitrobacter जो है that is going to change the nitrite into nitrate. और उसके बाद नाइट्रेट को कौन हमारा यूटिलाइज करेगा, नाइट्रेट को यूटिलाइज करता है हमारा जो है मतलब प्लांट करेंगे, और प्लांट के ऊपर कौन ईट करेंगे, हमारे एनिमल ईट करेंगे। और जब प्लांट और एनिमल की डेथ हो जाएगी, उनकी डिके होगी, डिकम्पोजिशन होगी, तो ये नाइट्रेट जो होता है ये चेंज हो जाता है किसमें, ये अमोनिया में चेंज होता है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, ammonification बोलते हैं। और कुछ ऐसा नाइट्रेट है जो आपका किसमें चेंज हो रहा है, कुछ ऐसा नाइट्रेट है जो बाइसुडोमोनास और थायोबैसिलस के थ्रू जो होता है वो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन में भी चेंज हो रहा है। तो this is called as the denitrification. तो this is all about your, this is all about your nitrogen cycle. इसके बाद जो नेक्स्ट आता है आपका that is biological nitrification. Biological nitrogen fixation को हम डिटेल में स्टडी करेंगे इन नेक्स्ट लेक्चर।